Visa Experts.
नमस्कार दोस्तों, welcome to visa expert. दोस्तों, क्रोएशिया का वर्क परमिट आ गया है दोबारा और वैकेंसीज आ गई हैं मेरे पास, जिनमें मुझे कारपेंटर, मैंसन, हेल्पर, वेल्डर, अपना लॉकिंग वाले बंदे और सभी प्रकार के वर्कर की ज़रूरत है और डिटेल आपको बताऊंगा इस वीडियो में, मेरे साथ बने रहिए दोस्तों। क्रोएशिया का वर्क परमिट है शेनिगन 2022 में होप सो हो जाएगा। और आ, जो क्रोएशिया का वर्क परमिट है दोस्तों, यहाँ से एक मंथ का आपका वीज़ा लगेगा। वन मंथ का वीज़ा शॉर्ट टर्म वीज़ा होता है। शॉर्ट टर्म इसलिए होता है क्योंकि ये कन्वर्ट हो जाना है उधर, आपको TRC मिल जाएगी एक साल की एक्सटेंडेबल TRC। एक बार TRC मिल गई, एक बार आपको कंपनी ने TRC दिलवा दी तो वो एक्सटेंडेबल रहती है, ठीक है। कंपनी उसको एक साल एक साल एक साल से एक्सटेंड करती रहती है। जितनी देर आप उस कंपनी में काम करते हो उस टाइम तक आपकी जो TRC है वो एक्सटेंड होती जाती है, ठीक है। और अगर आप काम नहीं करते हो तो आपकी TRC जो है वो कम्प्लीटली जब हो जाती है तो वो ख़त्म हो जाता है आपका कॉन्ट्रैक्ट। और इसमें मुझे दोस्तों पहले वेल्डर, कारपेंटर, मैंसन, शटरिंग वाले बंदे, कोई भी कारीगर बंदा, ये मुझे चाहिए। फैक्ट्री हेल्पर चाहिए मुझे, एग्रीकल्चर वर्कर चाहिए, इसमें मुझे कंस्ट्रक्शन वर्कर वाले बंदे चाहिए। तो ऑल कैटेगरी के मेरे पास अभी जो है रिक्वायरमेंट है। तो स्टार्टिंग जो सैलरी होती है, देखिए दोस्तों, फ्रेशर के लिए 500 550 यूरो आपको मिलता है क्रोएशिया के अंदर, पाँच सौ साढ़े पाँच सौ यूरो। और उसमें देखिए जो एक्सपीरियंस बंदा है, ठीक है, उसको मिलेगा छः साढ़े छः सौ यूरो। जिसको परफेक्टली प्रोफेशनली काम आता है उसको देखिए काम के हिसाब से आपको पैसा मिलता है। जिसको प्रॉपरली काम आता है, जिसको बोल दिया कि ये बना के दिखा, उसने परफेक्टली एक बार भी गलती किए बगैर वो चीज़ बना दी, तो उससे छः साढ़े छः सौ उसकी जो सैलरी होगी यूरो में, करेंसी और चलती है उधर, बट आपको अकॉर्डिंग टू यूरो उनको पैसे मिलेंगे, ओके। तो नॉर्मल जो सैलरी होती है पाँच सौ साढ़े पाँच सौ यूरो मिलेगी, प्लस अकोमोडेशन फूड कंपनी कई बार देती है, कई बार नहीं देती है, ये ध्यान में रखिएगा। कई बार कंपनी आपको फूड देती है, कई बार फूड नहीं देती है, क्योंकि कोई फूड लाइक करता है कोई नहीं करता, इसलिए कंपनी आपको उसके वेजेस दे देती है, उसकी आपको पैसे दे देती है, ठीक है। तो accommodation provide by the company, transportation provide by the company, medical insurance and everything is provide by the company. बाकी जो हिसाब किताब होता है वो लेबर लॉ के हिसाब से आपको छुट्टियां, पीएफ जो भी होता है वो लेबर लॉ के हिसाब से होगा। तो क्रोएशिया दोस्तों इस टाइम देखिए, क्रोएशिया से शेंगन जाना इस टाइम में बहुत ईजी है। और अगर आपके पास क्रोएशिया की TRC है तो आपको लीगल वे से मैं वीज़ा दिलवा सकता हूँ।
इटली का, जर्मनी का, फ्रांस का, पोलैंड का, पुर्तगाल का, क्रोशिया से आपको वीज़ा करवा के दे सकता हूँ। जो बंदा मेरे थ्रू गया है, जो क्रोशिया मेरे थ्रू गया है बंदा, वो उसका वीज़ा मैं हंड्रेड परसेंट करवा के दूंगा। और क्रोशिया आगे आ, अभी देखिए डिमांड अभी मेरे पास सौ बंदों की डिमांड है। कोई भी क्रोशिया में जाना चाहता है तो कांटेक्ट कर सकता है दोस्तों। आ, एक बार बंदा क्रोशिया में चला गया वापस नहीं आएगा, क्योंकि कम से कम चार पाँच साल तो बंदा काम करेगा, अच्छे पैसे कमाएगा और मूव हो जाएगा। क्योंकि मूव होने की ज़रूरत आपको तो पड़ेगी, अर्जेंटली होना है किसी ने, अगर नहीं होना है तो वो क्रोशिया शेंगन में आ ही जाएगा। तो TRC मिल जाएगी, तीन चार पाँच साल रहते हो पीआर मिल जाएगी, पीआर मिलने के बाद पासपोर्ट मिल जाएगा। काफ़ी कंट्रीज़ आपके लिए ऑन राइवल, ईटीए वीज़ा और इजी टू वीज़ा हो जाएगा। तो कोई भी अगर क्रोशिया में जाना चाहता है वो कांटेक्ट कर सकता है वीज़ा एक्सपर्ट से, और डिस्क्रिप्शन पे नंबर दिया गया है। बाकी कुछ आपको ना पता लगे, ना समझ लगे, वो आप कॉल करके पूछ सकते हो। प्लीज़ मुझे व्हाट्सएप पे बेतुका के जो मैसेज होते हैं वो ना कीजिए, क्योंकि लोगों को पता है कि आ, सारी इन्फॉर्मेशन जो है वीडियो पे दी गई है, बट लोग तब भी वही सवाल व्हाट्सएप पे करते हैं। कृपया करके आप कॉल करके पूछ लीजिए कि जो भी आपकी जो रिक्वायरमेंट है वो आपको आ, बता दी जाएगी। बाकी आपको वीडियो अगर पसंद आई तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बाकी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।